थोड़ा समय बेला आमें काठियावडी रेस्टरंट मा जुन्मा गयाने तो तियां वडवाणी मर्चानू भरेलू शाक चाक्यू। स्वादमा खुबज मस्ततू। तो थयू के आजे मारी रिते डूंगली लसन अने टमेटाना उप्योग करिया वगर एक अनोखी ग्रेवी सते लचका जेऊ वडवाणी मर्चानू भरेलू शाक बनावू। अने मर्चा सते हमेशा थेपला के धेबरा होईने तोज मजा आवे। तो मूरा अने तेना पान साथे जुवार, बाजरी अने अनोखा मसाला उमेरी वणवानी जंजेट वगर एक अलगज रिते धेबरा बनाविये। जेथी मूरो खावनी ना पाडताने पन आ बहाने मूरा अने तेना पानना गुण मळे। तो आ एक अनोखी टेस्टी हेल्धी डिस्ट छे, आखो वीडियो जोई आश यहामा एकवार तो जरूर थी बनाव जो। बनावानी शरूवाड वडवाणी मर्चाना शाक थे करिये। जेना माटे अहीं 200 ग्राम वडवाणी मर्चा लिधा छे। जो वडवाणी मर्चा ना मळेने तो तेना बडले आ शाक सादालीला भरवाना मर्चामा पन बनावी शकाए। वडवाणी मर्चा आवा लामबा अने स्वादे मोडा होई छे। तो एक मर्चाने लई अने तेमा उभोकट लगावी लेवान। अने त्यार पछी चप्पोगडे थोड़ा एवा नस अने बीच अलग करी लेवाना। अने आ न करोने तो पन चाले कानके आ मर्चा चेने ते साव मोडा होई। मर्चू साफ थाई जहिने एटले तेने अलग राखी। अहीं आरी ते बद्धा मर्चा तैयार करेली था छे। तो स्टफिंग बनावा अमाटे गेस नी लो फ्लेम पर एक पेन मा एक टीस्पून तेल उमेरी साथे साथे एक कप बेसन उमेर सु। अने तेने सत्तर चलावता जो याने शेकवानों छे। अहीं आ बेसन छेने एटलोत सेकवानों के जिथी तेमाथी कचास दूर थाई अने बेसन सेकवानी सुगंधावा लाग्ये। परनतु तेनो कलर चेने ते चेंज ना थाई। जो बेसन ना वापरोने तो तेना बडले घरमा बेसन नी जिनी सेव ओई अथ्वा तो गाठिया होई ने तो ते पन भुकोले वापरी शकाई छे। डोड मिनिट शेकाता बेसन सेकावानी सुगंधावानी शरुवाद थाईने एटले गेसनी फ्लेम बन करी अने आ शेकायला बेसनने एक डिसमा काटी सहेज वो ठंडो थवा दैसु। ठंडो थएला बेसन मा थोड़ी एवी समारेली मेथिनी भाजी उम्मेर सु। साथे बे टीस्पुन जेटलो शेकेला सींग अने तलनो अतकचरो भुको पन उम्मेर वानों। जेथी आ मर्चाना स्टफिंग मा एक क्रंची नसाओ से। साथे एक टीस्पुन आदू लिलामर चानी पेस्ट, मसाला मा थ्री फोर्ट टीस्पुन मिठू, थ्री फोर्ट टीस्पुन लालमर चु पाउडर, वन फोर्ट टीस्पुन हर्दर पाउडर, थ्री फोर्ट टीस्पुन धाना जिरू पाउडर, एक टीस्पुन खाण, अने उपर थी अर्धालिम्बुनो रस नी चोवी दई, बद्धु हाथ वड़े आरिते मिक्स करवानू छे। जेती मस्थाला मेथिनी भाजी शेकेला बेसन मा भड़ी एक टेस्टी मसालो बनी तैयार थाई। बस मिक्स करिया पची बनेला आ मसाला ना उप्योग थी कट पाड़ी अने बीजवेन अलग काड़ी राखेला वड़वानी मर्चा छेने, तेमा थी एक मर्चु लई, तेना कट मा समाई ने एटलो मसालो प्रेस करी अने भरवानो छे। तैयार थाईला मर्चा ने एक साइड अलग राखी देसु। अने आरिते एक पची एक बद्धा मर्चा आ लगभग 3 टेबल स्पून जिटलू शिंग तेल गरम करवा उमेर सु। गरम थता तेल मा अर्थी टीस्पून चीरू, वन फोर्ट टीस्पून हीं, बे टीस्पून सफे तल अने बे सुका लाल बोड़िया मर्चा उमेरी वगहर मा सहीज मिक्स करी अने सातर वानु। वगह तेला मर्चाने मिक्स करता चैने थोड़ा एवा सातर वाना। आजे आपने वगहरेला मर्चानो संभारों न थी बनावता पण तुशाक बनाविये छी, माटे मर्चा सोफ्थवा जरूरी छे। तो थोड़ू एव उपर थी मिठु स्प्रेड कर सु। अने त्यार पछी ब ते हवे बिजी साइड पन चड़ेई जाए। बद्धा मर्चा मिक्स सही जाए ने एटले हाथ मा लगभग एक थी डोट टी स्पूंज इटलू पाणी लाई आरी ते मर्चा उपर सहे जेऊ छाटि शू। जेथी मर्चानी अंदर पाणी नो भाग पन न रहें अने सहे जे जूओं मसालो सहेज गोल्डन ब्राउन जेवो थाए गयो छे। अने मर्चानो कलर पन लिल्ला मा थी सहेज पीरास उपर आवियो छे। तेनो मतलब मर्चा छेने तेकदम सोफ्ट थाई चड़ी गया छे। तो मर्चाने हाथ माले प्रेस करता जूओं तेना इजी नीट पर थी सोफ्ट थाई गया छे। बस आ साक मा आवा सोफ्ट मर्चा ज खावानी मज़े आवे। आ समय तेमा अर्धी टीस्पून कश्मिरी लाल मर्चु पाउडर कलर मर्टे उमेरवानू छे। जेथी वडवाने मर्चाना आ साक नो कलर छेने ते एक दम सरस लाल चटक आव चेने तेमा थी जोई अने ए प्रमाने थोड़ोयों मसालों उपर थी भबढ़ावी दईये। अने फरीती सही जेवू मिक्स करी लेवानू छे। मसालों सरस मिक्स थाई जैने एटले आ समाई आशाक थोड़ोयों लचका जेवी ग्रेवी वाळू बनावा माटे बे टेबल स्पुन जेटलू दैं उपरसी उमेरवानू दैंनी खट्टा साथे थोड़ीयों क्रीमिनस पन आवे छे अने वधारे स्वादिस बनी आशाक थाई छे बस थोड़ोयों मिक्स करता चोई शकाई छे के एक दम लचका जेवी वडवाणी मर्चानू भरेलू शाक तयार थाई गयू छे आ समाई तेमा उपर थी एक चमची खान उमेर सु छेथी थोड़ी इवी गलास पन आवे पन जो मर्चाना शाक मा खान ना भावती ह होईने तो नहीं उमेरवानी बस तयार थाईला वड़वाणी मर्चाना भरेला शाक ने कोतमीर वड़े गार नीश कर दाईए जोईने मोमा पाणी आवी गयूने एक दम टेस्टी डूंगरी लसन वगर नू आ भरेला वड़वाणी मर्चानू शाक बहुत सरुस लागे छे पन मर्चा के मर्चाना साक्स थे हमेशा धेबरा के थेपला होईने तोज खावानी मजावे तो आजे शीरामा खुबज मर्ता मूरा अने तेना पाननों उप्योग करी एक अलग रिते वड़वानी जंजट वगर धेबरा बना आमाटे अहीं वजनमा 800 ग्राम एक मोटो मूर करी और तो लिधो छे शाथिति तेना कुणा पाननों पन उप्योग कर्शू तो सवथी पेला मूराने formation करी अलग करी लैये अने तेना पानछेने ते माथी कुणा पान आरी ते डांडी सहीज जुमिनिदी लेवाना अने जे मोटा पानछेने ते डांडी थी अलग करी औने फक्त पान नोज उप्योग कर सु आ रिते एक मुलाना पान अलक करी लई औने पछी बद्धा भेगा करी चप्पु वड़े एक दम जीना टुकडामा चोप करी लेवाना छे मुला जीटलाज गुणो मुलाना पान मा होई छे विटामिन ए औने सिथी भरपूर मुलाना पान मा फाइबर खुबच होई छे वड़े हरस मसा औने पाचनत्रना रोगो माटे मुला अने तेना पान खुबच फाइदाका रक छे अही मुलानों उप्योक करी ने ते पेला चोखा पाने थी मुलाने तेना पान बँणने साफ करी ली धा हाता जेती आपने तेनों डायरेक उप्योक करी चक्के बदध Spike जीना समाराई जहिने त्यकारप शियं मुलाने लई स्लाइसर वड़े छालक अलक करी लेवानी छे पत्यारे मुडा खुब ज रसादार आवेचे, माटे तेमा थी खमणमा वक्ते पाणी नो भाग पण अलग पडशे, पण तु आ पाणी ने अलग ना करता एम मज राखशू, अने तेमा धेब्रा माटे नो लोड बांचू, अहीं आमव्यानो खमण थय गयू छे, तो हवे त वेणी साथे चोप करेला मुवयाना पांचे ने ते उम्मेर्सू, अधे धेब्रा बनाविये छे ने एक कप बाजरिनो लोड, एक कप जुवारनो लोड अने बायनिंग पूर्तु अच वन फोर्थ कप गऊनो लोड, अने वन फोर्थ कप बेसन उम्मेर्सू, जे थी आट गोल उमेर वाती आधे ब्रणोस वात सरसावे, शाथे 2 तीसपुन आधू लिला मर्चाने लसनी पेस्ट उमेरवानी, अने अतिय लिल्लू लसन शरसावे छेने, यह पुन त्रण टीसपुन जेकलू समारी उमेर स्टू, साथे 2 तीसपुन सफेत तल, मसाला मा एक तीसपुन दाल मर्चु पाउडर, 1-4 टीस्पुन हर्दर पाउडर, 1 टीस्पुन धानाजिरू पाउडर, 3-4 टीस्पुन मीठु अने गळास माटे 1 टीस्पुन गोळ उमेर सु। गोळ उमेर वाथी आ धेब्रानो स्वाच्चेन ते बहुस सरस लागे छे, पंचो धेब्रामा गळासना भावती हुएने, तो गोळ उमेर वो ओप्षनल छे। बद्दू उमेरी आ पची हाथ वडे आरिते बदू मिक्स करशू, जेती मुडामा रहेला पाणे ना भागती, जेटलो लोड बंधावो हैने तेटलो बंधाई जाई। पची जोई ए एटलूज पाणे उमेर वनो रहे। मसाला, मुडानो खमन, तेनी भाजी, बद्दू लोड मा सरस मिक्स थाई जाई ने एटले उपर थी एक टीस पुझ एटलो तेल उमेरी, फरी थी एक वार बदू मिक्स करीली धा पची, हवे जोई अने ए प्रमाणे पाणे नोवपियोग करियो छे, बस बद्धू ज मिक्स करता बाजराने जुवार ना काणे एक दम सोफ लोड बन्धाय अने तयार थासे, तो आ लोड ने कुणवानी कोई जरूर न थी, पन्तु आ लोड माथी धेब्रा वनमा होई ने तो ते फाट ता जसे, माटे जाडा कपड़ाने पाणे माँ बोडे, अने आरीती नीचोवी देवानु, काणके धेब्रा आपणे आ कपड़ा उपर बनावाना छे, हवे पाटली उपर भीनू कपड़ू पात्री दैस्चु, त्यार पच्छी बनावेला धेब्राना लोड माथी, एक मीडियम थी मोटी साइजनों लुओ लेवानु, अने आरीते गोल वाले लिधा पची सोफ लुवाने भीना कपड़ा पर गोठफी देवानु, अने हवे हाट पाणे वाड़ो करी, आंगड़ियो वडे बनावेला लुवाने प्रेस करी अने धेब्रू तयार करवानु छे, थोड़ु बद्धी बाजुती एकसरकी सर्फेस बनावी अने तयार थाई जाई ने, एटले थोड़ायवा सफे तल धेब्रा उपर स्प्रेड करी देवाना, फरी थी आंगड़ियो थी प्रेस करी देई, जेती धेब्रा पर तल छेने ते चिपकी जाई, गरम थेला तवाउपर सहे ज परण ताथी अलग थाई जसे, परण तु आ धेब्रू एकदम सोफ्ट छे, माटे एक साइड लगपग एक मेट शेकावा दिधा पच्छी आसपास थोड़ुएवू तेल उमेर सु, अने त्यार पच्छी धीरे रही अने धेब्रानी साइड चेंज करवानी छे, जो तवो ठंडो हसे ने, तो बनावेलू धेब्रू छेने ते तवामा चिपकी जसे, हवे बिजी साइड पन थोड़ुएवू तेल उमेरी प्रेस करता जे, अने आ धेब्राने नोर्मल थेप लाके धेब्रानी जिमर शेक वानू छे, बनने साइड चेंज करता जे अने शे आ धेब्रा स्वादमा एतला सरस बने छेने के ना पूछो वाद, बनेला धेब्राने हवे गर्मा गरम तवा परती उतारी लाइए, अने जम्मानी डिसमा पहला वटवानी मर्चानू डूंगडी टमेटा के लसना उप्योग करियावगर लजका जेवू बनेलू शाग पीर साक पीरसाई जाईने एटले साथे मूरा आने तेना पान ना बनेला हेल्दी टेस्टी धेब्रा पन पीरसिये, साथे लिली डूंगडी लिला मरी अने अथाना होईने एटले शीया आनी सांजे बिजी एक पन वस्तुनी जरूर ना पड़े, खुबच अलग छता आपना साक साथे धेब्रा खासे औने एमनम पन आठेब्रा चा साथे खावानी मज़ा जाओ से रेसिपी नवी उप्योगी लागी होईने तो लाइक करी औने शेर कर जो, साथे जमारी यूट्यूब चेनल सब्सक्काइब करी अमारा फेस्बुक पेद ने लाइक करी औने फोलो कर जोचे थी आवी अनेक नवी चूनी उप्योगी रेसिपी ना अपडेट समने तूरहन तच मड़े फरी मर्सू उप्योगी रेसिपी साथे त्या सुधी आओ जो झाल झाल